हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है अगस्त की 11 तारीख। वीडियो की शुरुआत खूबसूरत गार्लिक वाइन से। फ्री का प्लांट है। डेढ़ साल पहले मैंने इसे रोड साइड एक घर से कटिंग लाकर अपने गार्डन में ऐड किया हुआ है। बहुत प्यारा सा इसका फ्लावर होता है पर्पल कलर का। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल खिले हुए हैं। परमानेंट प्लांट होता है। और आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी अपने सारे प्लांट्स टेरिस में लगे हुए। रीज़न ये है फ्रेंड्स कि कुछ गलतियाँ हमसे रेनी सीजन में हो जाती है। वही गलती मेरे से भी हो गई है, जिसके चलते मेरे सारे प्लांट्स थोड़े से अलग ही दिखेंगे। तो चलिए कुछ कटिंग्स भी दिखा देती हूँ, अपडेट समझ लीजिए इसे। बहुत सारी कटिंग्स मैंने लगाई हुई है और यहाँ पर गुलाब की कटिंग्स है और ये जो देख रहे हैं क्रोटोन की कटिंग है। तीन कटिंग मैंने लगाई थी क्रोटोन की, दो बेंगलोरी क्रोटोन और एक बहुत ही खूबसूरत क्रोटोन, जिसमें से एक बेंगलोरी क्रोटोन की कटिंग लग गई है और एक जो खूबसूरत और क्रोटोन थी उसकी भी लग गई है। एक बेंगलोरी क्रोटोन की कटिंग फेल हो गई है और ये जो शौक में चला गया है प्लांट गुड़हल का, इसकी भी हालत अभी वैसे की वैसे है, लेकिन आई होप ये ठीक हो जाएगी। और यहाँ पर बेबी सर रोज़ में बहुत अच्छे से फूल खिले हुए हैं। इधर सारे मेरे सजावटी प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। और ये मेरे घर का ही गुलाब का कटिंग है। नीचे पोर्च गार्डन में इसका बहुत ही बड़ा सा प्लांट है जिसकी मैंने हार्ड प्रूनिंग कर दी थी और उसी की कटिंग्स मैंने चार पांच लगाई हुई है और बहुतों को तो बांट दिया। बहुत लोगों ने, आसपास वालों ने गुलाब की कटिंग्स मेरे यहाँ से ले गए हैं उस दिन। और बहुत बड़ा सा साइज़ का फ्लावर खिलता है उसमें, रेड कलर का। और यहाँ पर भी सारे प्लांट्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि ये सेवंती वगैरह है। और इधर आते हैं तो ये भी सारे कटिंग्स वगैरह लगे हुए हैं। और ये गार्लिक वाइन वाला प्लांट। और पर्सलेन में भी अच्छी फ्लावरिंग चल रही है, आप देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स। और ये जो प्लांट्स आप देख रहे हैं उसको मैं सैटरडे को स्कूल में ले जाऊंगी। और हमारे यहाँ बालवाड़ी भी है स्कूल में, तो वहाँ की मैडम को मैं गिफ्ट कर दूँगी ये प्लांट्स। और एक स्कूल के पास ही एक घर है, वहाँ भी मैं ये प्लांट दे दूँगी। वो लोग भी थोड़े प्लांट के शौकीन हैं। और इधर भी सारे गुलाब हैं, गुलाब में मुझे काम करना है। अब इनकी ग्रोथ शुरू हो गई है, वीड्स वगैरह बहुत निकल आ रहे हैं। और देखिए टोरेनिया का प्लांट भी इसमें उगा हुआ है। तो वीड्स की सफाई करनी है मुझे और इनको फर्टिलाइज़र देना है, क्योंकि हमारे यहाँ लगभग पाँच छः दिन हो गए हैं, सप्ताह भर हो गया है समझो, बारिश नहीं हो रही है।
और ऐसा मौसम हो जाता है कि बस बारिश होने वाली है और उसके चक्कर में मैं पानी नहीं डाल देती प्लांट्स को। ऐसा दो तीन दिन तक हो गया मेरे साथ कि जैसे ही मैं पानी दूँगी ऐसा सोचने लगी, उस समय मौसम ऐसा हो जाता था कि आज बारिश आ ही जाएगी और उसके चक्कर में मैंने पानी नहीं दिया प्लांट्स को। और जब शाम को मैं टेरिस पे आई स्कूल से आने के बाद तो मेरे बहुत सारे प्लांट्स के जो पत्ते हैं वो येलो हो गए थे। मतलब सूख गए थे पानी पानी बिल्कुल नहीं था उनके मिट्टी में, जिसके कारण प्लांट्स की हालत थोड़ी सी ख़राब हो गई है। ये देख सकते हैं, इसके पत्ते भी सूख के गिर रहे हैं। जरबेरा की हालत तो ठीक है, ये देखिए जरबेरा ठीक है। कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनको मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं दिया था, दो तीन दिनों से बारिश आ जाएगी करके, वो वो प्लांट्स मेरे थोड़े से गड़बड़ चल रहे हैं। जैसे ये अलमंडा के सारे पत्ते येलो हो गए अंडर वाटरिंग के कारण, और फ्लावर्स बहुत अच्छे से खिल रहे हैं। और यहाँ पर देखिए लेपर्ड लिली को देख लीजिए, इसका वीडियो जब मैंने डाला था तो एक ही फ्लावर खिला था इसमें, और आज देखिए पाँच छः फ्लावर इसमें एक साथ खिले हुए हैं। तो देखिए कितना सुंदर सा प्लांट होता है। बल्ब से या डिवाइड करके इसे ग्रो किया जाता है। फ्री का प्लांट है ये भी, दो साल पहले मैंने अपनी फ्रेंड के यहाँ से इसे लाया हुआ था। इसके पत्ते भी खूबसूरत होते हैं और बारिश के दिनों में इसमें फ्लावर्स आते हैं। और यहाँ भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपको बहुत सारे येलो पत्ते दिखेंगे। और ये कनेर का प्लांट है, इधर भी ये देखिए ये मॉस रोज़, मॉस रोज़ बहुत प्यारा सा खिल रहा है। मॉस रोज़ में पानी की कमी उतनी दिक्कत नहीं करती इनको, क्योंकि कम पानी पसंद करने वाले प्लांट होते हैं। तो जितने भी प्लांट्स हैं मेरे जो कम पानी चाहिए उनकी हालत तो ठीक ठाक है। अडेनियम को भी मैंने बहुत दिन से पानी नहीं दिया था, बारिश हो रही है करके मैं पानी देना ही बंद कर दी थी और उसकी भी हालत आप देखेंगे। कहते हैं ना कि अडेनियम को भी पानी कम चाहिए होता है, लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, पानी सभी प्लांट्स को प्रॉपर चाहिए होता है। अडेनियम भी हमारे अंडर वाटरिंग से ख़राब हो सकते हैं। और इधर कैटरपिलर का भी अटैक है मेरे गार्डन में बहुत ज़्यादा, और ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रही हूँ अपने गार्डन को, थोड़ा सा अरेंज मुझे करना है। बहुत सारी प्रूनिंग भी करनी है प्लांट्स की, लंबे लंबे हो गए हैं, वीड्स भी काफ़ी सारे उगाए हैं। और ये देखिए क्रोटोन के पत्ते पूरे येलो हो गए हैं, इनको भी पानी नहीं मिला था इसलिए। और इस तरफ भी देखिए ये सारे प्लांट्स यहाँ विनका वगैरह अपने आप सीड से उगाए हैं। और कैटरपिलर के कारण जितने भी प्लांट्स मेरे हैं, उनके पत्ते में आपको छेद दिखेगा। और ये देखिए, ये सारे स्वीट पोटैटो वाइन के पत्तों को भी खा दिए हैं। ये देखिए, यहाँ पर गोमफेरना के पत्तों को भी खा दिया गया है कैटरपिलर द्वारा। और ब्लैक कलर का जो आता है ना, जिसको हम लोग हमारी स्थानीय भाषा में इधर भूसा भूसा कीड़ा बोलते हैं, और बहुत ज़्यादा हो गया है अभी हमारे गार्डन में। और ये देखिए, यहाँ सारे मेरे कटिंग्स चल रहे हैं और दिन भर की सनलाइट में पड़े हुए हैं कटिंग्स भी। तो जिनको ग्रो होना होगा वो हो जाएँगे। बहुत ज़्यादा कलेक्शन हो जाता है तो मेंटेन करना भी थोड़ा दिक्कत हो जाता है। इतने सारे प्लांट्स को मैंने हटा भी दिया है और अब जो विंटर सीज़न आएगा उस समय ये सारे गमले यूज़ हो जाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ भी सारे पत्ते आपको येलो दिख रहे होंगे और ये भी बिल्कुल मुरझा सा गया था ये प्लांट, इसको मैंने पानी दिया है। कल शाम को मैंने पानी डाला है तो ये सब ठीक हुए हैं, नहीं तो बिल्कुल मुरझा से गए थे। ये लड्डू गेंदा का प्लांट है, पूरा कलियों से भरा हुआ है ये प्लांट। इसमें बहुत सारे फ्लावर खिले हुए थे और मेरी बेटी ने फूल को तोड़कर शिव जी में चढ़ाया है। शिव जी का अभी महीना चल रहा है, सावन का महीना तो। और देखिए कितने सुंदर दिखते हैं लड्डू गेंदा। इसकी कटिंग आप लगा सकते हैं, मैंने भी बहुत सारी कटिंग्स इसकी लगाई हुई है और सभी ग्रो हो गए हैं। और ये हमारा पर्सलेन, ये भी मुरझा सा गया था, इसमें भी पानी की कमी हो गई थी। और ये तुलसी जी का प्लांट उगाया है यहाँ, ये देख सकते हैं यहाँ पर कितने सारे इसमें सीड पॉट भी बन गए हैं, सीड्स बन गए हैं तुलसी जी में। तो यही सब गिरते रहते हैं सीड इसके और अपने आप ग्रो होते रहते हैं। और ये देखिए ये पर्सलेन कितना सुंदर दिख रहा है गार्डन में। तो ये धोखा हो ही जाता है फ्रेंड्स कि बारिश आ जाएगी, बारिश आ जाएगी, ऐसा सोच के हम पानी नहीं डालते, जिसके चलते अंडर वाटरिंग के कारण हमारे कई सारे प्लांट्स ख़राब भी हो जाते हैं। और यहाँ भी एक गेंदा का ही प्लांट है। और देखिए ये सीड डाल दिए थे मैंने मॉर्निंग ग्लोरी के और प्लांट्स उगाए हैं। और ये मॉस रोज़ मॉस रोज़ टोरेनिया वगैरह है यहाँ पर। और बालसम भी है, बालसम को मैंने सेपरेट नहीं किया। और यहाँ पर भी देखिए ये सब प्लांट्स, ये देखिए कुछ प्लांट्स ऐसे हो गए हैं जैसे कि ये टोरेनिया का प्लांट अब ये फ्लावरिंग कर चुका है तो इसको मैं कंपोस्ट में डाल दूँगी ये सारे प्लांट्स को, जिसकी फ्लावरिंग कंप्लीट हो गई है और थोड़े से येलो दिख रहे हैं उसके पत्ते तो ऐसे प्लांट्स को मैं कंपोस्ट में डाल दूँगी और उसमें जो बीज होते हैं वो उसमें झड़ जाएँगे और फिर जब भी हम पॉटिंग सॉइल तैयार करेंगे तो नए नए प्लांट्स उसमें उगते रहेंगे। और यहाँ आप देख सकते हैं चांदनी है वेरीगेटेड वाला, बहुत प्यारा सा। और देखिए इस तरफ़ का प्लांट आप देखेंगे मेरे, ये सारे परमानेंट प्लांट हैं और सभी में पानी की कमी के कारण पत्ते देखिए पूरे येलो हो गए हैं। ये देखिए पूरे गुड़हल के प्लांट हैं इस तरफ़ और सभी के पत्ते येलो हो गए हैं पानी की कमी के कारण। और इधर भी आपको देख न, देख सकते हैं ये नींबू का प्लांट है। नींबू की प्रून, प्रूनिंग करनी है मुझे नींबू के प्लांट की। और ये देख रहे हैं सावनी है, सावनी का प्लांट। इधर गुड़हल का प्लांट है जिसमें दो तीन फ्लावर खिले हुए हैं। बोगनविला है, बोगनविला में अभी फ्लावर्स नहीं आए हैं, नहीं खिल रहे हैं अभी। और ये देखिए कितने येलो दिख रहे हैं पत्ते। ये रेड गुड़हल है, बहुत प्यारा सा, बहुत बिग साइज़ का फ्लावर खिलता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये सारे प्लांट्स। तो थोड़ा सा गार्डन का नज़ारा भी आपको दिखाना था और कुछ बातें भी आपसे करनी थी कि बारिश के दिनों में थोड़ी सी हम सभी तो को तो नहीं बोल पाऊँगी, लेकिन मैं, मेरे से थोड़ी सी लापरवाही हो गई। ये देख सकते हैं पूरा हमारा एडेनियम। और ये देखिए बालसम कितना अच्छा इसमें फ्लावर हो खिल रहा है। और इसके पत्ते देखिए, ये पूरा मुरझा गया था। कल शाम को ही मैंने इसमें पानी दिया है, रात हो गई मुझे पानी डालते डालते, तो तब आज, आज सुबह ये ठीक दिख रहा है। तो आज यही शेयर करना था। मिलते हैं फिर। Happy gardening, bye.